Hello students, I am doctor Vinod Kamble. इस चैप्टर में हम लोग देख रहे हैं कंपनी फॉर्मेशन में कौन से कौन से Stages आते हैं। तो बेसिकली तीन Stages के बारे में हम लोग पढ़ रहे थे, जिसमें से प्रमोशन स्टेज हमारा हो गया था, इनकॉर्पोरेशन स्टेज भी हमने देखा जहां पे कंपनी को हम लोग रजिस्टर करते हैं। सो किस तरीके से कंपनी को ऑनलाइन इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, ऑफलाइन इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, वो दोनों भी हमने देखा है। अभी थर्ड स्टेज है Commencement of Business. Commencement का मतलब क्या होता है? स्टार्टिंग the Business. आप लोग बिजनेस को शुरू कर रहे हो। ओके, तो ये स्टेज में क्या-क्या होता है उसके बारे में हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं। सबसे पहले Commencement of Business के अंदर आप लोगों को दो कंडीशंस याद रखनी है। एक कंडीशन ऐसी है जहां पे आपकी पब्लिक कंपनी हो या प्राइवेट कंपनी हो, लेकिन आपका शेयर कैपिटल नहीं है। तो जब आपका शेयर कैपिटल नहीं होता है तो आप आपके बिजनेस एक्टिविटी शुरू कर सकते हो सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन मिलने के बाद में। ओके, आप लोगों को दूसरे सर्टिफिकेट की जरूरत नहीं है, उसके लिए वेट करने की जरूरत नहीं है। अगर आपका बिना शेयर कैपिटल की कंपनी है तो आप आपका बिजनेस एक्टिविटी स्टार्ट कर सकते हो। लेकिन अगर आपकी पब्लिक कंपनी या प्राइवेट कंपनी है और शेयर कैपिटल के साथ है आपकी कंपनी, मतलब आपने शेयर कैपिटल आपका है, तो उस केस में सेकेंड नवंबर 2018 से आप लोगों को certificate of Commencement of Business ये रजिस्टर ऑफ कंपनी के पास से ऑब्टेन करना कंपलसरी है। इसका मतलब आपको ये सर्टिफिकेट तो रिसीव करना ही है, उसके साथ साथ आप लोगों को ये सर्टिफिकेट के लिए भी वेट करना है। ये दो सर्टिफिकेट होने के बाद में ही इस केस में आप लोग क्या कर सकते हो, आपका बिजनेस एक्टिविटी स्टार्ट कर सकते हो। तो ये दो कंडीशन आप लोग याद रखना, इसके ऊपर ऑब्जेक्टिव आ सकते हैं। अगर आपके पास शेयर कैपिटल नहीं है तो सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के बाद में आप लोग आपका बिजनेस एक्टिविटी स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपका शेयर कैपिटल है तो आप लोगों को सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन के साथ साथ दूसरा जो सर्टिफिकेट है जिसका नाम है certificate of Commencement of Business, वो भी ऑब्टेन करना कंपलसरी है सेकेंड नवंबर 2018 से। अभी हम लोग देखते हैं कि, अ, सर्टिफिकेट ऑफ कमेंसमेंट ऑब्टेन करने में क्या-क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। सबसे पहले है filing of the declaration by the directors. Director को एक डिक्लेरेशन जो होता है वो आरओसी को सबमिट करना पड़ता है 180 डेज में, उसका एक प्रिस्क्राइब फॉर्म होता है, ओके, और उसका एक फीस पे करके आप लोगों को वो डिक्लेरेशन सबमिट करना पड़ता है। ये डिक्लेरेशन में ये लिख के देते हैं डायरेक्टर्स कि जो भी मेमोरेंडम के सब्सक्राइबर्स है, सब्सक्राइबर मतलब मेमोरेंडम के ऊपर साइन करने वाले हैं, वो सबने क्या किया हुआ है, कंपनी के जो शेयर्स है वो परचेस किए हुए हैं। एक चीज याद रखना, जो भी कंपनी के डायरेक्टर्स होते हैं उन लोगों को कंपनी की कुछ शेयर्स परचेस करने पड़ते हैं जिनको क्वालिफिकेशन शेयर्स बोलते हैं। वो नॉर्मल शेयर के जैसा ही होता है, बट because directors उसको परचेस कर रहे हैं उसको क्वालिफिकेशन शेयर बोलते हैं। तो हर एक डायरेक्टर को ये क्वालिफिकेशन शेयर परचेस करना जरूरी होता है। ओके, अगर इनकेस वो डायरेक्टर वो शेयर को नहीं परचेस करते तो उनको अपना डायरेक्टर पोजीशन जो छोड़ना पड़ता है। तो वही डिक्लेरेशन यहाँ पे डायरेक्टर्स लिख के देते हैं कि हम लोग ने क्या किया हुआ है, जो भी शेयर से वो परचेस किए हुए हैं। ओके, ये जो डिक्लेरेशन होता है इसको कंपनी के सेक्रेटरी या चार्टर्ड अकाउंटेंट या कॉस्ट अकाउंटेंट जो होते हैं वो एक बार वेरीफाई करते हैं, और वेरीफाई करने के बाद में ये 180 डेज के अंदर इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट मिलने के 180 डेज के अंदर हम लोग को ये जो डिक्लेरेशन है वो आरओसी को सबमिट करना पड़ता है एक प्रिस्क्राइब फॉर्म के अंदर और फीस के साथ। ओके, तो ये एक पहला स्टेप होता है यहाँ पे कि डायरेक्टर्स को डिक्लेरेशन सबमिट करना पड़ता है। दूसरा है file verification of registered office. मतलब हमने देखा था कि कंपनी का जब इनकॉर्पोरेशन होता है तभी अगर कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस नहीं रहेगा तो इनकॉर्पोरेशन होने के बाद में 30 दिनों के अंदर कंपनी को अपना रजिस्टर्ड ऑफिस का जो एड्रेस है वो आरओसी के साथ रजिस्टर करना पड़ता है। सो यहाँ पे कंपनी वही करती है कि कंपनी का जो भी रजिस्टर्ड ऑफिस है उसका फाइल जो है वो आरओसी से वेरीफाई कराती है, because registered office बहुत इंपॉर्टेंट प्लेस होता है जहां पे कंपनी के सारे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट जो होते हैं वो मेंटेन किए जाते हैं। और रजिस्टर्ड ऑफिस का एड्रेस जो होता है कंपनी के मेमोरेंडम के अंदर भी रहता है, जिससे लोगों को पता चलता है कि ये कंपनी कौन से स्टेट से बिलोंग करती है या कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस कहाँ पे है। इनकेस अगर कंपनी के ऊपर कोई केस करना है या कंपनी के साथ कोई कम्युनिकेशन करना है तो रजिस्टर्ड ऑफिस में होता है। तो रजिस्टर्ड ऑफिस बहुत इंपॉर्टेंट रहता है और इसके लिए रजिस्टर्ड ऑफिस का पूरा फाइल जो होता है वो आरओसी के साथ यहाँ पे वेरीफाई कराना पड़ता है। तीसरा है ऑब्टेन लाइसेंस और approval from the sectoral regulator. ना कुछ बिजनेसेस ऐसे होते हैं जिनके सेक्टरल रेगुलेटर्स होते हैं, जैसे बैंकिंग बिजनेस है, इंश्योरेंस बिजनेस है या कोई भी लिस्टेड स्टॉक एक्सचेंज है, उनके कुछ सेक्टरल रेगुलेटर रहते हैं, जैसे कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया हो गया या security and exchange board of India जिसको सेबी हम लोग बोलते हैं, ये सेक्टरल रेगुलेटर्स है। जैसे बैंक है तो बैंक को क्या करना पड़ेगा, आरबीआई के पास से लाइसेंस या अप्रूवल लेना पड़ेगा। या कोई स्टॉक एक्सचेंज है तो स्टॉक एक्सचेंज को क्या करना पड़ेगा, सेबी के पास से लाइसेंस या अप्रूवल लेना पड़ेगा। ओके, और ये जो लाइसेंस या अप्रूवल आप लोग ले रहे हो, ये लाइसेंस अप्रूवल आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, आरओसी को सबमिट करना पड़ेगा। तो कुछ बिजनेस के केस में उनका जो सेक्टरल रेगुलेटर है उनके पास से भी लाइसेंस और अप्रूवल लेना जरूरी होता है। वो लोग ने अप्रूवल देने के बाद में फिर आरओसी आपको बिजनेस स्टार्ट करने का अप्रूवल दे सकते हैं। तो सब बिजनेस में सेक्टरल रेगुलेटर नहीं होते, कुछ बिजनेस में होते हैं। जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया, जैसे बैंकिंग बिजनेस है आपका तो आरबीआई आपका सेक्टरल रेगुलेटर हो गया, स्टॉक एक्सचेंज है तो सेबी आपका सेक्टरल रेगुलेटर हो गया। तो इनके पास से आप लोगों को वो लाइसेंस से अप्रूवल लेना पड़ता है।
उसके बाद में आप लोग आपके बिज़नेस की एक्टिविटी शुरू कर सकते हो बिकॉज़ यहाँ पे आप लोगों को क्या होता है, ये सब चीजें आपने सबमिट की, जो भी डिक्लेरेशन वगैरह है वो सब आपने सबमिट किया आरओसी को। उसके बाद में आरओसी जो है आप लोगों को एक सर्टिफिकेट देता है जो है certificate of commencement of business. इसका मतलब क्या है, you can start your business activity. So जो भी पब्लिक कंपनी है, प्राइवेट कंपनी है, वो अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं या अपना कैपिटल रेजिंग वगैरह का एक्टिविटी शुरू कर सकते हैं। जो भी पब्लिक कंपनीज होते हैं वो लोग प्रोस्पेक्टस इशू कर सकते हैं और प्रोस्पेक्टस के थ्रू वो लोगों को इनवाइट कर सकते हैं कंपनी के शेयर्स वगैरह परचेस करने के लिए, क्योंकि अभी कंपनी को क्या करना है, अपना कैपिटल रेज करके अपना बिजनेस शुरू करना है। तो सारे डॉक्यूमेंट आपने यहाँ पे सबमिट किए, जो भी आपका वो डिक्लेरेशन डायरेक्टर का वगैरह था वो सब, और आप लोगों को आरओसी ने ये सर्टिफिकेट दे दिया। उसके बाद में आप आपका कैपिटल रेजिंग करके बिजनेस शुरू कर सकते हो। तो ये सब स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं Commencement Business के अंदर। ये मेरे यूआरएल है जहां से मैंने इमेजेस लिए हैं। Thank you students, please do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel and also recommend my channel to your friends. We will meet in the next video.